प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, आज के एपिसोड को आरंभ करते हैं। सर्वप्रथम आज के पंचांग पर दृष्टि डालते हैं। आज 5 अक्टूबर 2021 मंगलवार का दिन है। अश्विन मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है और चतुर्दशी तिथि है। आज चंद्रमा प्रातः 8:16 तक सिंह राशि में रहेंगे और उसके पश्चात कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और कन्या राशि में आज चंद्रमा के प्रवेश के साथ ही दो योग ऐसे बन रहे हैं जो अच्छे भी होते हैं और श्रेष्ठ भी कहलाते हैं। दर्शकों, कन्या राशि के अंदर चंद्रमा और मंगल के कारण से लक्ष्मी योग बन रहा है और सूर्य और बुध के कारण से बुध आदित्य योग बन रहा है। ये दो शुभ योग बन रहे हैं। चार ग्रहों की उपस्थिति इस कन्या राशि के अंदर कुछ विशेष भी है और समय भी विशेष ही चल रहा है। दर्शकों, आज उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है और नक्षत्र के स्वामी सूर्यदेव हैं। आज यदि हम त्योहार की बात करें तो आज कोई विशेष त्योहार भी नहीं है, लेकिन चतुर्दशी का श्राद्ध कर्म आज ही के दिन किया जाएगा। आज के राहुकाल की बात करें, 15:11 और 58 से 16:40 और 26 तक राहुकाल रहेगा। 11:52 से 12:36 तक अभिजीत मुहूर्त भी रहेगा। और दर्शकों, अभिजीत मुहूर्त के अंदर हम किसी भी तरह का शुभ कार्य कर सकते हैं जो श्राद्ध पक्ष में वर्जित ना हो। आज कोई रत्न धारण नहीं करेंगे क्योंकि श्राद्ध पक्ष चल रहा है और कृष्ण पक्ष भी है। दर्शकों, आज के दैनिक उपाय के अंदर एक छोटा सा उपाय आपको अवश्य करना है। मंगलवार का दिन भी है, श्राद्ध पक्ष भी चल रहा है, सूर्य का नक्षत्र है। ऐसे में आज हनुमान जी के सामने एक घी का दीपक अवश्य जलाइए। कभी भी आप जला सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, जब आपको समय मिले। और घी का दीपक जला करके हाथ जोड़ करके आंख बंद करके अपने मन में हनुमान जी का स्मरण करिए और अपनी मनोकामना उनके समक्ष रखिए। आज आपको मात्र इतना सा उपाय करना है, ईश्वर आपकी हर मनोकामना पूर्ण अवश्य करेगा। दर्शकों, एक छोटा सा उपाय आज हमको करना है। दर्शकों, आज की ज्ञान गंगा को हम आरंभ करते हैं। ये प्रसंग मैंने लिया है महाभारत से, और महाभारत के अंदर आपको पता होगा जब कौरवों ने पांडवों को हस्तिनापुर से बाहर निकाल दिया था तो पांडवों ने इंद्रप्रस्थ नामक नगरी का निर्माण किया था। और जब उन्होंने नगरी बनाई थी तो बहुत ही सुंदर थी। और जब उन्होंने कौरवों को भी आमंत्रित किया तो कौरव उस नगर को देख करके बहुत ही आश्चर्यचकित भी हुए थे और खास तौर पे दुर्योधन तो बहुत जलने लगा था। ऐसे में जब दुर्योधन भवन का निरीक्षण कर रहा था तो एक ऐसे कक्ष में पहुंचता है जहां धरती पर पानी का एहसास और पानी पर धरती का एहसास होता है। यानी कोई भी व्यक्ति उस चीज को देख करके भ्रमित हो जाएगा कि यहाँ पर पानी है या धरती है। और जब उसको देख करके दुर्योधन पानी को जमीन समझ करके रुकता है और जमीन को जब पानी समझकर आगे बढ़ता है तो पानी में गिर जाता है। और द्रौपदी ये सारा दृष्टांत देख रही थी। ऐसे में दुर्योधन के पानी में गिरने पर द्रौपदी हंसती है और एक परिहास करती है, अंधे का पुत्र अंधा। और दर्शकों, यहीं से एक ऐसी शत्रुता का निर्माण होता है जो पूरे कुल का विनाश करने के लिए पर्याप्त था। दर्शकों, उसके बाद आप जानते हैं कि दुर्योधन ने क्या किया। पांडवों के साथ में अत्याचार भी हुए, उनके उस भवन को जलाने का प्रयास भी किया गया और जला भी दिया गया। उसके पश्चात उन्हें दूत क्रीड़ा में बुलाया गया और ये सारी घटना आप सबको पता है। दर्शकों, ये जो प्रसंग मैंने आज आप लोगों के सामने लिया है जिसमें द्रौपदी ने ये कहा कि अंधे का पुत्र अंधा, ये घटनाक्रम हमें एक बहुत बड़ा संदेश देता है। इसके पीछे दो ऐसे रहस्य हैं जो हमें समझने ही चाहिए। पहला रहस्य, जो लोग आपसे जेलसी करते हैं, आपके विरोधी हैं, कभी भी आपको उन्हें अपने शुभ कार्यों में आमंत्रित नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आपकी उस तरक्की को देख करके, आपकी उस सफलता को देख करके जेलसी की भावना भी रखेंगे और आपके खिलाफ षड्यंत्र करने का प्रयास भी अवश्य करेंगे। ऐसे में हमको एक बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि हमारे आसपास ऐसे लोगों से हम जितनी दूरी बनाकर रख सकते हैं उतना हमें रखना ही चाहिए और अपनी प्रशंसा या अपने सुख सुविधाओं का प्रदर्शन हमें बहुत ही सीमित मात्रा में भी अवश्य करना चाहिए। और दूसरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र इस घटनाक्रम से हमें मिलता है कि वाणी का प्रयोग हमेशा बहुत ही संभल करके करना चाहिए। न जाने हमारा व्यंग कब किसके हृदय को ठेस पहुंचा दे और उसकी वजह से वो आजीवन हमारा शत्रु बन जाए और हमारे मार्ग में हमेशा वो कांटे बिछाने का काम करे। ऐसी परिस्थितियों का निर्माण भी कई बार परिहास के अंदर हो जाता है। इसीलिए हमेशा शब्दों का प्रयोग बहुत ही सोच समझ कर करिए और खास तौर पर उन लोगों के सामने तो जो आपकी तरक्की से जलते हैं या जो किसी भी मायने में आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहते हैं, ऐसे लोगों को कभी भी गलत शब्दों का प्रयोग करके अपने लिए शत्रुता को बढ़ाने का मौका उन्हें नहीं देना चाहिए। ये दो बड़ी सीख हमें अवश्य मिलती है। हमेशा अपने जीवन में विनम्रता रखें और व्यक्ति विशेष के सामने किसी भी चीज का प्रदर्शन करने से पहले इस चीज का ध्यान अवश्य रखें, क्या वो व्यक्ति आपकी तरक्की से प्रसन्न होगा या आपके मार्ग में अवरोध पैदा करेगा। यदि इस चीज का ध्यान आपने रखा है तो फिर आप अपने जीवन में शत्रुओं की संख्या को कम करने में अवश्य सफल होंगे। दर्शकों, आज की ज्ञान गंगा में मात्र इतना ही। एक बार आज की ग्रह स्थिति पर विचार करते हैं। आज प्रातः सूर्योदय के समय 6:21 और 11 सेकंड पर सिंह राशि में ही चंद्रमा है और लगभग 28 डिग्री पर है। लेकिन 8:17 के पश्चात या 8:16 से 17 मिनट के बीच में चंद्रमा कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे और यहीं से चार ग्रहों की युति भी बनेगी। ये युति बहुत ही श्रेष्ठ है क्योंकि महालक्ष्मी योग और बुध आदित्य योग का निर्माण हो रहा है। दर्शकों, आज प्रातः सूर्योदय के समय पर कन्या लग्न रहेगा और कन्या राशि में उस समय पर मंगल, बुध और सूर्य विद्यमान है। वृश्चिक राशि में शुक्र और केतु विद्यमान है। मकर राशि में शनि और बृहस्पति विद्यमान है। वृषभ राशि में राहुदेव हैं और सिंह राशि में 28 डिग्री पर चंद्रमा है। दर्शकों, ये आज की ग्रह स्थिति है। नक्षत्र से चंद्रमा का अपने से पहले का संबंध बन रहा है क्योंकि हम 8:17 के बाद की स्थिति को देख करके आज का लग्न फल और राशिफल निर्धारित कर रहे हैं। दर्शकों, इसी सब चीजों को ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ते हैं आज के लग्न फल और राशिफल की तरफ। सर्वप्रथम मेष राशि और मेष लग्न के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा क्योंकि छठे भाव के अंदर सूर्य और चंद्रमा की स्थिति और चार ग्रहों की युति आपके मार्ग में आ रही परेशानियों को दूर करने के लिए पर्याप्त है। आज का दिन आपके लिए अच्छा है। मार्ग में आ रही बाधाएं भी दूर होंगी। कोई कार्य अधूरे पड़े हैं तो उनको भी आज आप पूरा अवश्य करें। अपने धन को व्यवस्थित करने में भी आप सफल होंगे। 12वें भाव पर स्थिति होने के कारण से थोड़ा सा व्यय हो सकता है, लेकिन इसको लेकर के चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ये व्यय शुभ ही है। दर्शकों, वृषभ राशि और वृषभ लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन उनके लिए ठीक रहेगा, लेकिन चंद्रमा की उपस्थिति पंचम भाव में होने के कारण से थोड़े से विचारों में अस्थिरता आज आपके देखने को मिल सकती है। लेकिन सूर्य की उपस्थिति भी साथ होने के कारण से आज आप दृढ़ निश्चय भी जरूर रहेंगे। जो कार्य एक बार आपने अपने मन में ठान लिया कि मुझे आज करना है, उसको आप पूरा करके ही दम अवश्य लेंगे। और दर्शकों, अपने नुकसान को भी आप पूरी तरह से कंट्रोल करने में कामयाब भी आज जरूर रहेंगे। हाँ, इतना जरूर है, मन बीच बीच में आपको व्यथित अवश्य करेगा, इसलिए मन के विचारों को यदि आपने आज नियंत्रित रखा तो आज आप अपने पूरे दिन के श्रेष्ठ परिणाम भी अवश्य प्राप्त करेंगे।
दर्शकों, मिथुन राशि और मिथुन लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन थोड़ा सा संभल के चलने का है, क्योंकि चंद्रमा और सूर्य की उपस्थिति चतुर्थ भाव में आपकी सुख सुविधाओं में कमी अवश्य कर रही है। माता के संदर्भ में भी कुछ चिंता आपको हो सकती है। प्रॉपर्टी से संबंधित कोई अगर विवाद चल रहे हैं तो वो आज थोड़े और उलझ जाए, इसकी संभावना बनती है। प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त यदि आज आप कर रहे हैं, कोई आप एडवांस देने जा रहे हैं, तो आज थोड़ा सा रुक जाइए, आज का दिन ठीक नहीं है। लेकिन बुध की उपस्थिति भी चतुर्थ भाव में यानी कन्या राशि में इस बात का संकेत दे रही है कि यदि आप सावधानी रखेंगे तो फिर किसी भी तरह के बड़े नुकसान को आज आप नहीं होने देंगे और अपनी व्यवस्थाओं को ठीक रखने में भी कामयाब अवश्य होंगे। दर्शकों, कर्क राशि और कर्क लगन के व्यक्तियों के लिए आज का दिन थोड़ी सी मेहनत कराने वाला है। कार्य की अधिकता रहेगी, कार्य को आप समय पर पूरा करने का प्रयास भी करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आज आपके अंदर घमंड की भावना भी अवश्य नजर आएगी। आप किसी दूसरे का सहयोग लेना पसंद नहीं करेंगे। जो कार्य आपके पास में है आप सोचते हैं कि उसी को मैं अवश्य पूरा कर लूंगा, मुझे किसी की आवश्यकता नहीं है, और इसी कारण से आज आपको आपके काम थोड़े से बिगड़ते हुए नजर आ सकते हैं। इसलिए यदि किसी कार्य में आपको ऐसा लगता है कि किसी की आवश्यकता है तो आपको वो अवश्य लेना चाहिए और दूसरों के काम अपने हाथ से करने का प्रयास आज मत कीजिए। जैसे बहुत से लोगों की आदत होती है कि घर का यदि कोई चीज बिगड़ गई है तो उसको खुद सुधारने लग जाते हैं। आज ऐसी गलती करने का प्रयास ना करें। जो काम जिससे होने का है उसी को बुला करके वो काम पूर्ण कराएं, अन्यथा पैसे बचाने के चक्कर में आज आपको नुकसान जरूर हो सकता है। इस चीज का यदि आप ध्यान रखेंगे तो आज का दिन आपका अच्छा ही रहेगा। सिंह राशि और सिंह लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन अच्छा है। धन आगमन सुगम रहेगा, परिवार के प्रति आपका समर्पण का भाव रहेगा, आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी जरूर रहेगा। लेकिन चंद्रमा के कारण से थोड़ी सी परेशानियां भी आपके अवश्य आएंगी, लेकिन वो परेशानी इतनी बड़ी नहीं हो सकती कि वो आपका मार्ग रोक सके। इसीलिए सूर्य की उपस्थिति धन भाव पर होने के कारण से धन आगमन भी सुगम रहेगा, वाणी में भी आपके आज कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा, परिवार के अंदर भी सौहार्दपूर्ण वातावरण रहेगा, मार्ग में आ रही परेशानियों को आप दूर करने में अवश्य कामयाब होंगे। बस एक चीज का ध्यान रखिए, चंद्रमा के प्रभाव को कम से कम रखना है, यानी अधिक वार्तालाप नहीं करना है, वाणी का दुरुपयोग नहीं करना है और मन में डिप्रेशन नहीं आने देना है। बस इस चीज का आप ध्यान रखेंगे तो सारा दिन आपका अच्छा ही रहेगा। कन्या राशि और कन्या लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन थोड़ा सा विचलित करने वाला है। लग्न के अंदर ही सूर्य और चंद्रमा की उपस्थिति इस बात का संकेत दे रही है कि आज आपका ध्यान बहुत ही भटकेगा, मन में अस्थिरता रहेगी, क्रोध की अधिकता रहेगी और आज आप जो भी कुछ सोच रहे हैं वो आज आपको गलत ही साबित कर रहे हैं, ऐसा आप महसूस करेंगे। यानी जहां आप अपने विचार रख रहे हैं वहां आपके विचारों को आज स्वीकृति ना मिले, बल्कि आपके विचारों को स्वीकार भी ना किया जाए और आपको किसी तरह का उपदेश भी सुनने को मिल जाए, ऐसी संभावना आज बनती है। इसीलिए आज अपने विचारों को अपने तक सीमित रखिए, दूसरों को आगे बढ़ के काम करने दीजिए। आप एक टीम का हिस्सा बन के रहिए और जो सहयोग आपकी टीम आपसे चाहती है बस वही सहयोग उन्हें दीजिए। अगर इतना सा आप ध्यान रखेंगे तो आज के दिन के किसी भी तरह के नकारात्मक परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तुला राशि और तुला लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। रुका हुआ पैसा भी आज आपका वसूल हो सकता है, थोड़ा सा धन खर्च भी होगा, लेकिन उस सबके बावजूद भी आज आप अपने शत्रु पर विजय प्राप्त करने में सफल भी रहेंगे। लेकिन हाँ, इतना जरूर है, जो आपकी मन की अभिलाषाएं हैं वो आज आप पूरा होता हुआ नहीं देख पा रहे हैं। कारण यह है कि आज आपको अपने मन की इच्छाओं को मार करके वस्तु काल परिस्थिति के आधार पर निर्णय लेने पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से कार्य तो ठीक हो रहे हैं लेकिन आपके मन में संतुष्टि का भाव नहीं है। ये ठीक इसी तरह की स्थिति होती है दर्शकों, जैसे मान लीजिए आपके परिवार में 4 सदस्य हैं और किसी पिक्चर को देखने के लिए आपके जाने का प्रोग्राम है। बाकी 3 किसी एक पिक्चर पर सहमत होते हैं लेकिन वो पिक्चर आपको पसंद नहीं है, तो मन मार करके बाकी 3 की इच्छा होने के कारण से आपको उनके साथ जाना पड़ता है। इसी तरह की परिस्थिति आज आपके साथ बन रही है। यानी कार्य तो करेंगे, दूसरों के साथ मिल करके कार्य को पूर्ण भी करेंगे, लेकिन उस कार्य को पूर्ण करने में आपकी इच्छा बिल्कुल भी नहीं है और आपको मजबूरी में ही उनका साथ देना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति का निर्माण आज हो रहा है। इसीलिए आज के दिन को अपने लिए नहीं, दूसरों की इच्छाओं के प्रति समर्पित रखिए। यही आपके लिए आज सबसे बेहतर रणनीति भी रहेगी। वृश्चिक राशि और वृश्चिक लगन के व्यक्तियों के लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप अपने मन में जो भी प्रण करेंगे, जो भी इच्छा आपके मन में होगी वो अवश्य पूर्ण होगी। आज अकस्मात धन लाभ का योग भी अवश्य बन रहा है। संतान के संदर्भ में भी कुछ शुभ सूचना आपको मिल सकती है। इसीलिए यदि आज आप सकारात्मक भाव रखकर सकारात्मक दृष्टिकोण से कार्य करेंगे तो आज आपकी सभी इच्छाएं अवश्य पूर्ण होंगी। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है, जब इच्छा पूर्ति का दिन हो तो व्यक्ति को अपने अंदर नकारात्मक भाव नहीं लेके आने चाहिए, क्योंकि परमात्मा उसकी हर इच्छा पूरी कर रहा है। ऐसे में यदि आपने नकारात्मक भाव रखा तो आपकी नकारात्मक इच्छा भी अवश्य पूर्ण होगी। इसीलिए हमेशा ध्यान रखिए, सकारात्मक भाव रखिए, क्योंकि जब ईश्वर आपकी इच्छा पूरी करने पर आता है और उस समय पर आपके मन में यदि नकारात्मक भाव है तो परिस्थितियों का निर्माण भी फिर वैसा ही होता है। इसीलिए आज इस सकारात्मक माहौल में प्रातः से लेकर के रात तक आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि अपनी तरक्की के रास्ते कैसे खुले, आपको अपने जीवन में कैसे सफलताएं मिले, आपके आसपास का वातावरण कैसे सुखद रहे, इसी का चिंतन मनन आपको करना है। फिर देखिए आज आपको कुछ ऐसा सूत्र भी जरूर मिलेगा जो आने वाले समय में आपके जीवन को बहुत ही बेहतर भी अवश्य बनाएगा।
धनु राशि और धनु लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन ठीक है। दशम भाव के अंदर सूर्य की उपस्थिति आपके कामकाज में बढ़ोतरी कराने वाली है, आपको तरक्की दिलाने वाली है। कार्य आज समय पर आप संपन्न भी कर पाएंगे, लेकिन चंद्रमा भी वहां पर उपस्थित है, जिसके कारण से कुछ व्यवधान भी आपको अवश्य महसूस होंगे। अपनी सुख सुविधाओं में कुछ कमी होती हुई आपको दिख सकती है, लेकिन कार्य क्षेत्र के आधार पर यदि हम बात करें तो आज का दिन आपका अच्छा रहेगा। बस एक चीज का ध्यान रखना, आज किसी भी तरह की कोई लापरवाही आपको नहीं करनी है। यदि इस चीज का आपने ध्यान रखा तो आज के दिन पूरे दिन आपको अच्छे ही फल मिलेंगे। मकर राशि और मकर लगन के व्यक्तियों के लिए आज का दिन थोड़ा सा संभल के चलने वाला है। भाग्य आज आपका बिल्कुल भी साथ नहीं दे रहा है। पिता के संदर्भ में कुछ अशुभ सूचना आपको प्राप्त हो सकती है। आज जिस कार्य को भी आप करेंगे उसके परिणाम आपके पक्ष में नहीं होंगे। कहीं ना कहीं काम में लापरवाही भी आज आपके देखने को मिलेगी। इसीलिए आज जो भी कार्य आप करेंगे बहुत ही सोच समझ के करिए, सावधानी से करिए और इस उद्देश्य से करिए कि जो काम आज आप कर रहे हैं ये मैं दूसरों को लाभ पहुंचाने के प्रयोजन से हम कर रहे हैं, ये भावना आप रखिए। और आज आपको अपने किए गए किसी भी कर्म का, किसी भी मेहनत का फल आपको नहीं चाहिए, इस तरह की भावना यदि आपके अंदर होगी तो आज आपको अपने द्वारा किए गए कार्य के परिणाम आपको नहीं मिल रहे हैं, इससे भी मलाल नहीं होगा। और जो कार्य आप कर रहे हैं वो दूसरों को समर्पित हो गया है, इसीलिए आपको कम से कम नकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे, क्योंकि दूसरों के लिए की गई मेहनत का परिणाम हमेशा शुभ होता है जब आपका दिन आपके पक्ष में ना हो। इसलिए इस चीज का ध्यान रखें और आज के दिन को दूसरों के लिए समर्पित करें, यही आपके लिए श्रेष्ठ है। कुंभ राशि और कुंभ लगन के व्यक्तियों के लिए आज का दिन थोड़ा सा सावधानी रखकर चलने वाला है। अष्टम भाव में सूर्य चंद्र की उपस्थिति इस बात का संकेत दे रही है कि आज आपके मार्ग में बाधाएं अवश्य आएंगी, कुछ ना कुछ रुकावट परेशानियां जरूर रहेंगी, ये चीज मुझे दिख रही है। घर परिवार के अंदर भी थोड़ा सा माहौल सुखद नहीं रहेगा। वाणी की अधिकता भी आज आपको नहीं रखनी चाहिए। मन में डिप्रेशन की भावना भी आपके नहीं आनी चाहिए। यदि इस चीज का आप ध्यान रखेंगे तो आपका आज का दिन श्रेष्ठ जाएगा। बस एक चीज का ध्यान रखिए, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। ये वाक्य आज अक्षर अक्षर आपके ऊपर चरितार्थ हो रहा है। इसलिए मन में यदि आज आपके हौसले बुलंद हैं तो फिर आपको किसी भी चीज से घबराने की आवश्यकता नहीं है। मीन राशि और मीन लग्न के व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। चंद्रमा की सप्तम भाव में उपस्थिति आपके लिए अच्छी है। आज डेली सोर्स ऑफ इनकम में बढ़ोतरी भी होगी, मन में विचारों की अधिकता भी रहेगी। आज कुछ इनोवेटिव आइडियाज भी आपके अंदर आएंगे, लेकिन सूर्य की उपस्थिति भी वहां होने के कारण से आपको एक चीज का ध्यान रखना है, अपने ऊपर आज घमंड नहीं करना है, क्रोध नहीं करना है और अपने अंदर अहंकार की भावना यदि नहीं होगी, आप किसी के आगे झुकेंगे नहीं, दबाव में नहीं आएंगे, ऐसी अगर आप मानसिकता आपकी नहीं है तो फिर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि चंद्रमा के कारण से आज आपको सफलता मिलेगी, लेकिन अहंकार में आकर के आज आप अपने परिणामों को अपने विपरीत कर सकते हैं। इसीलिए अहंकार की भावना आज आपको अपने से बहुत दूर रखनी है। यदि इस चीज का आपने ध्यान रखा तो आज का दिन आपके लिए श्रेष्ठ ही है। दर्शकों, आज के गोचर के आधार पर मैंने ये आपको राशिफल और लग्न फल दिया है। आपको इसी तरह से आपका आज का दिन व्यतीत होता हुआ नजर आएगा। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।